आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पॉलिटी कंसेप्ट में आप लोग का प्यार और आप लोग के सल्योग से अभी हम लोग अब करने जाड़े हैं आप लोग का अच्छा खासा रिस्पॉंस मुझे मिल ला जिससे मैं बहुत ही मतलब क्या सकते हैं कि इससे मुझे मौटिवेशन मिल ला जिससे मैं आगे और अपने लेक्शर को कॉंटिनुव कर सकूं तो यह एलेक्शन कमिशन का पार्ट 3 है अभी तक मैंन अपलोड कर दिया और अब लोग का अच्छा खासा रिस्पॉंस है अभी हम लोग इसलिए एक नया इनिशिटी भी स्टाट के बीच मत्यूंद करेंट से एक पोस्टमार्ट हम टाइक करेंगे पोस्टमार्ट इंदस इसका है उसका इनिशिल से लिके फाइनल इच एन एवर इसमें पूरा एक तरीके से करेंट तक हमने उसमें कवर किया अगर जिसने भी वह नहीं देखा तो पर उस चीज को जा के जरूर से जरूर देखे इससे हमें यह पता चले कि आपको पता चलेगा कि क्लासिकल लेंगवेज, ऑफिशियल लेंगवेज और इजन लेंगवेज में माइनर से और अभी हम लोग कांटिन्यूट ऑषेगесть पार्ट त्री में और पार्ट थरी का यह चल्लाव एलेक्शन कवेशन का जो पॉलिटी का एक स्रीज चलाए यह पॉलिटी का स्रीज नहीं रुकिये एए नहीं हो एक या दो बंदे देखिए या तीन बंदे देखिए यह पॉलिटी का स्रीज कंटिनिवी रहेगा ओल विच जब तक हमें चैप्टर पूरा नहीं कर सकते कर लेते हैं और अभी हम लोग आगे की और करवाते नहीं तो इंपोर्टेंस की ऐडें पॉर्टेंस किह को सबसे पहले हैं आप के पास जलतने क्या नहीं अगर आपको कोई जिते पास बस्ता अब क्या करते हैं अगर आप डालों हो गया या हो गया हमान लोग कोई जैसे पंचायती राचे तो बहां तक भी आप कहा कर सकतो पांस साल में आपके पास एक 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 एक्वल फेर आपको एलेक्शन करवाने का इसका इंपोर्टेंश का मतलों क्या होता है एक ही पॉलिटिकल पार्टि और क्या करता हूं ही कि पांच बंदे खड़े अच्छा एबी इस करके वो पांच बंदे वह अपने एक ही पार्टि के खड़े करवा तुम तो उसी मेसेज ना यह लोगा यह कौन सा लेक्सन होगे यह फेडर लेक्शन थोडी नहीं होगा इसका इमपोर्टन्स का मितलब क्या होता है एक पाटीशेपिशन भी होता हुथ हरे एक इंसान इसमें क्या कर सकते अब जिसे ऑलो हमारे परिविंत केजिरवाल है वो तो कितने अच्छे पोस्ट पे थे यूपेस से क्लियर की वे बंदे थे बंदे हैं और वो हायर पोस्ट पे थे इंकम टेक्स पे थे उनके आज देखो आज उनके पास राइट था तो नहीं एक इंकम टेक्स ऑफिसर क्या होगा आज एक इसी यू के पास एक उपर्चुनिटी इंपर्टेंस के एलेक्स न का मैं यह बता रहा हूं आज उनके पास एक उपर्चुनिटी था तो आज क्या सीम बन गया पहले कॉमेडियन थे नव्जओद सिद्दू क्या थे कॉमेडियन थे कृक्रिकेटर थे आज सीम कभी के समय में देता है कि आप किसी को भी महाँ पर ख़ड़ा करवा सकते हो कि कोई भी किसी के पास भी हग यह कोई भी जी सकता है मतलब एक तरीके से इसमें बताता है कि आपके पास पूड़ा राइट है हर एक सीटेशिम के पास एलीजेवल है क्या है वोट दे सकता है जो 18 साल सोग पड़ है यह भी एक तरीके से इंपोर्टेंस है अगर नहीं होगा तो क्या होगा कोई भी वोट ने देगा जैसे पहले का बूत के अपचिरिंग हो जाता था क्यों हो जाता अब एक तरीके क्या से वोटर फ्रेंडली इंवारोमेंट हमारे भारत में इसका एक इंपोर्टेंस है कुछ चैलेंजेज भी है अगर तुमने कहीं पर कुछ हाथ डाला तो उसके चैलेंजेज भी होगा ना चैलेंजेज में देखो पैसे का मतलब पूरा इसम दारू और व एक सिटीजन बात करो ना हमें उस इंसान को वोट देना चाहिए जो हमारे लोकल लेवल पर जो क्या देखो अब जो दिल्ली में हैं अभी सपोज एक अभी नेता को ले ले लेते हैं आप MP तो बन गया है ठीक है और अब पूरे पास साल एक बार भी अपने जा रहा है अपन जिसको क्रिमिनालिजेशन भी कहते है पावर के दम पर जीती गया उसके बाद क्या हो तो हमें अगर हम से कोई पूछे था हम तो यह कहेंगे कि आप वोट नहीं को दो आपके रिजिनल लेवल पर कोई हो आपका अगर कोई ख़ड़ा हो तो उनको आप वोट दो जो लोकल ल कोई लेकित पर किल आपके अगर में फक्रदी तांगा का मउर्णामस कोई और मिंग रूद्र में होता है जिसके पास जाया होता है वो जीतने के कोशिस करता है पूरा है पूरी जीज़ लगा देता है जैसे मालों आज कल के एवियम कैप्चिरिंग का भी एक सिस्टम चलने लगा है यह प्रॉब्लम बताया जारा है कि अरेजिस्टर नहीं है वोट उसमें दिख रहा है कि हाँ इतने सारे कुछ कुछ चैलेंजे जादा इंपॉर्टेंट नहीं है यह मैं बताने के कुछिश कर रहा हूं इस्क्रिम नेशन होता है यहां बीजेपी वाले कोई भी खड़े हैं उनको देती है या कॉंग्रेस वाले कोई उनको क्यों देना हम आदि पार्टी का कोई यह देखो नो किसने अच्छा काम क्या कोन हमारे रीजिनल लेवल पर अच् अब देखो कुछ ऐसी वात है अभी मैंने इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया को बताने को अगर मैं एक चीज़ बता रहा हूं अगर इस सबें भी अगर आप कोई प्रॉब्लम आ रहा हूं मैं नहीं समझ पाया या मरी से यह नहीं बन पाया तो एक चीज़ मैं बता रहा हूं यहां पर देखो मैंने अपना 100% दिया है मैं अगर कोई नहीं भी देखेगा पांच लागी भी देखेगा ने इसमें क्योंकि मैंने अपने 100% दिया और आज के पर मैं देखो अब ऑल्लाइन ही पढ़ाई चला फिर देखो कुरोना आ चुका है हार या कोरोना में से यह मास्क मत छोड़ना और कुछ-कुछ ऐसी बात है मास्क हमें सा यूज करो दूसरा क्यान है कि पब्लिकली खांसना उसना मत क्या करो आप अपने आथ अपने पास एक हैं कि राका करो जिससे पब्लिकली खांसने के कोई नौवाज ही ना है कुछ बात हैं जैसे और उसके अगर हां फिर आप आते हैं थोड़ा सा अपने टॉपिक पर अगर आपको यह चीज़ अच्छा लग रहा हूं मैं यह नहीं कहा रहा हूं कि मैं परफेक्ट ही पढ़ा रहा हूं यार सबके पास प्रॉब्लम होती है सबको थोड़ा मुझे पढ़ाने का सबकर मैंने कोशिज यह करो भी पढ़ने का पूरा कोशिज करो बहुत अच्छे से माइनूट माइनूट चीज़ अगर आप पकरना स्टार्ट कर लोगा नो तो बहुत आगे जाओगे इसकी मैं गारेंटी देगा अब देखो उसके बाद किया ना कुछ ऐसी बाते हैं अगर आपको इस चेप्टर में या इस टॉपिक से जो मैं पॉलिटिकल का से लेखर आपर इसमें कोई भेगर आपको प्रोब्रम लगता है प्लिससे क्या क vimos मैं कोशिज और को इसको को एक अलग से टॉपिक आपको डिस्कुस करो है रहा है या मैं कभी विग ली कि सटेड करें सदे देखा मैं ध्लास तूरूम गा निए सटेड़ीं संदे में वीडियो भी ने डाल सकता है सकता है कोई भी टीचर मेरा काम कहाना जिसको जीरो नौलेज़ है उसको मुझे एक्टी परसेंट त्रू हंड़ेट परसेंट पर लेक्यान है मैं अपने लेक्चर से मैं अपने लेक्चर को पढ़ता हूं तो मुझे यह लगता है कि हाँ इससे हो सकता और मैं यह करके दिखाऊं क्योंकि यह मुझे अपने उपर फुल आन बरूर्स है इसी के साथ आज का हमारा अपने यह टॉपिक यहीं पर खत्म होता है पुड़े एक्षान कमिशन आफ इंडिया में अगर कहीं भी भी कोई प्रॉब्लम हो तो प्लीज हमें कमेंट शिक्सर में जरूर बतानों और अच्छे से पढ़ो मन लगा के पढ़ो यह कुछ आटिकल है जो इलैक्सं कमिशन से रिलेटेडेड है प्लीज आफ इसको गो थू हो जाना मुझे कोई अच्छा सा मिला नहीं तो मैंने इसको इडाल दिया एक ब्ड़ा गो थू हो जाना आटिकल 324 में क्या बोल आटिकल 325 में क्या बोल रहा है आर्टिकल 326 में क्या बूल आर्टिकल 327 में क्या बोल रहा आर्टिकल 328 और आर्टिकल 329 में यह तो वैसे मैंने पूरा चैप्टर में complete कर दिया लेकिन एक बार यह गो तुरू जरूर हो जाना जिससे आपको अची तरह किसी का रीव्यू हो जाए कि कौन से अर्टिकल में क् कि इसी के साथ हमारा पॉलिटी का यह एक और चैप्टर कम्प्लीट होता हुआ इस चैप्टर का नाम था इलेक्शन कमिशन आफ इंडिया और हमने यहां पर इस चैप्टर को कम्प्लीट कर लिया है और अब क्यों अब आप लोग का कुछ मेरे पास मेल आया है जिसमें किसी ने मुझे सेंस के वारे में मतलब जो लोग पढ़ते हैं जैसे तो उसके बारे में हम लोग टॉपिक अभी कंप्लीट कर रहे हैं बहुत कुछ लोग का मेला है था तो अभी हम लोग उसका पोश्ट मार्टम करेंगे और अच्छी तरीक ऐसे करेंगे मैं इसकी जवर्टी दे रहा हूं कि अगर उसमें आपको कुई माइनर सा माइनर हम लोग कंसेप को क्लियर करने का पूरी तरीके से कोशिस करेंगे ओके थैंक्स थैंक्स अलोट यहां पर आपका पॉलेटी का एक नयाज और चप्टर कंप्लीट होता है एलेक्शन कमिशन अफ इंडिया प्लीज आप लोग देखें अगर यह आपको अच्छा लग रहा तो प्लीज करें मारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर जरूर से जरूर करें धन्यवाद थैंक्यू थैंक्स अलोट एंड जय ही जय भारत